Welcome back to the Maths Warriors दोस्तों, आप सभी लोग जीडीएस के लिए बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। सेकंड लिस्ट सेकंड लिस्ट इतने मैसेज आ जाते हैं सुबह से लेकर शाम तक, ठीक है। मैंने कल परसों दो दिन से कोई वीडियोस नहीं डाला जीडीएस के ऊपर। उसका कारण था कि फर्जी में वीडियो डालने का, आप लोग बोलते हैं कि सर आप भी तो फर्जी में डाल देते, जबकि मेरा सीधा सा ये रहता है, ठीक है। तो वही चीज़ें हैं कि आप लोग जो है, ठीक है, मैसेज आ रहे हैं बच्चों के अभी भी, तो थोड़ा सा समझ कर चलें कि सेकंड लिस्ट के लिए जो मैंने बातें बोली हैं वही चल रही, ठीक है। वो पाँच दिन मिलते हैं, मुझे ऐसा पता चल रहा अभी भी, तो उस चीज़ को आप समझ लें। तो पाँच दिन छब्बीस के बाद ही दोस्तों आएगी। और इसी बीच जो फर्जीवाड़ा वाले लोग गिरफ्तार हो रहे हैं, काफ़ी अच्छी चीज़ है। मेरी जो एक मुहिम थी कि सभी बच्चे ये पकड़े जाएँ और इन पर फोर ट्वेंटी का केस लगे और जीवन बर्बाद, सरकारी नौकरी का नामो निशान। ये तो प्राइवेट नौकरी है, संविदा पर है, ये पूर्ण सरकारी भी नहीं, और तुम इसके चक्कर में अपना Career बर्बाद कर रहे हो, दांव पर लगा रहे हो फर्जी की मार्कशीट बनवाकर, और उन बच्चों का हक छोड़कर जिनको रियल में दोस्तों जरूरत है, आप उनका हक मार रहे हैं। ऐसे में जब आप हक मारते हैं ना किसी के, तो उसकी बद्दुआ लगती है, वो लग रही है और लगनी भी चाहिए। मुझे ऐसे फोर ट्वेंटी के बच्चों से कोई हमदर्दी नहीं, भले ही उनकी उम्र अभी छोटी है, और ये सब काम वो खुद कर रहे हैं और उनके घर वाले भी इसमें संलिप्त हैं। मेरे पास आज एक बच्चे का फोन आया कि कोई दलाल है, ब्रोकर, वो कह रहा है कि पाँच सौ रुपये आप मुझे पहले एडवांस दे दो, समझिएगा गेम, ठीक है, और चौदह हजार पाँच सौ रुपये आप बाद में दे देना, मैं आपका फाइनल लिस्ट में काम करा दूंगा। अरे मेरे चपड़गंजू, तुम इतने बेवकूफ़ हो। अगर तुम लोग इन जैसे बेवकूफ़ों को अगर आप पैसा दे रहे हैं पाँच सौ रुपये, इनकी सीधी सी स्ट्रेटजी है, मैं आपको बता रहा हूँ खुलकर, कि पाँच सौ रुपये लेकर के, क्योंकि आपको लगेगा यार पाँच सौ में क्या जा रहा, देख लेते हैं क्या पता करा दे। अरे मेरे भाई, मेरे दोस्त, पंद्रह हजार तो उसकी सैलरी है और ये पंद्रह हजार में तुम्हारा करवा रहे हैं, है ना। समझना बात को। अगर कोई करा रहा, पहले भी जब कराता था ना, एक अच्छा अमाउंट लिया जाता, कोई प्राइवेट में तुमको नहीं लगवा रहा, संविदा पर हो, सरकारी के अंडर में हो, ठीक है, तो क्यों बेवकूफ़ बनना, ऐसा कोई कुछ नहीं करवा पाएगा। और ये मार्कशीट वाला खेल चला, बिहार में पकड़े गए, इटावा में पकड़े गए, उत्तर प्रदेश में एक क्षेत्र पड़ता है इटावा, एमपी में भी पकड़े जा रहे हैं, ठीक है। बिहार में तो हमें लगता है बहुत लोग जो तीन सौ के आसपास जो है रिटायर मतलब पकड़े गए हैं, ठीक है। तो फर्जीवाड़ा करो, पकड़े जाओगे, जाओ कराओ जाके डीबी। मैं तो पहले से ही बोल रहा सरकार को, मैं तो कहता हूँ फोर ट्वेंटी नाइन पर अब यूपी में बाबा का बुलडोजर नहीं चल पा रहा, ठीक है, बुलडोजर चल जाए एक बार तो ये सही हो जाए। यार किसी का क्यों हक मान रहे हो, क्या चाहते क्या हो? ऐसी नौकरी लेकर के आप क्या मतलब अपने आप को जस्टिफाई आप कर पाएंगे? थोड़ा सा तो सोचिए यार। उन माँ बाप और उन बच्चों के भी चेहरों पर देखिए जो 60% और 70% लाकर अभी भी आस लगाएं कि काश मेरा हो जाए। मुझे पता उनका होना बहुत मुश्किल है, क्योंकि तुम जैसे लोग ना फर्जी सीटें ले लेके जा रहे हो। एक भी बंदा फर्जी नहीं जाना चाहिए इस बार। जाए तो आप मुझे कमेंट करें, मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा। अगर कहीं भी कोई भी हो, आप एफआईआर करें, उस राज्य की पुलिस को बताएं। मैं आपसे सीधी सीधी कहता हूं, कहीं से भी हल्की सी भी हवा आ जाए, चेकिंग करा दें उसकी। सात लिस्ट आनी, कभी तो पकड़ा जाएगा, पहली लिस्ट में पकड़ा जाएगा, दूसरी में पकड़ा जाएगा, तीसरी, और वेरिफिकेशन बाद में भी होता है जिनको ना पता हो। तो टेंशन ना लो, तुम कहीं ना कहीं तो पकड़े जाओ अगर मेरा वीडियो देख रहे हो। मिलते अगले तुम जुड़े रहिएगा मैं थोड़ा सा। सेकंड लिस्ट आपकी बाद में ही आएगी, जैसा बताया वही प्रोसेस चलेगा। Till then take care, bye, good night, enjoy करो, पढ़ते रहो और Maths Warriors के ऑफिशियल Telegram चैनल चैनल से दोस्तों जरूर जुड़ जाओ, क्योंकि यही एक चैनल है जो आपको स्पष्ट तरीके से बताएगा और इन 420 धोखेबाज लोगों को सिलेक्शन नहीं लेने देगा।